हेलो बच्चों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हमने लास्ट क्लास में आपको 3.2 का चैप्टर करवाया था। 3.2 क्वेश्चन में, चैप्टर 3.2 में question number 4 and question number 3, 3 and 4 दोनों सेम है। मैंने एक ही क्वेश्चन में दोनों क्वेश्चन करवा दिए थे आपको, तो आपको ध्यान देना है इस चीज़ का। क्वेश्चन नंबर 3 एंड 4 दोनों सेम है। क्वेश्चन 3 में उसने ये पूछा था कि आपको इक्वेशन, Linear Equation के अकॉर्डिंग ये बताना है कि आपका कंसिस्टेंट कौन सा है ग्राफ और इनकंसिस्टेंट कौन सा है। वो मैंने सब लास्ट क्लास में क्लियर किया था, तो वो सिर्फ इसमें पूछा जाएगा क्वेश्चन नंबर 3 में। लेकिन क्वेश्चन नंबर 4 में उसने ये पूछा कंसिस्टेंट जो भी ग्राफ है उस ग्राफ के, जो भी आपका कंसिस्टेंट है तो उसमें ग्राफ आएगा आपका, क्लियर। तो आप इसमें ग्राफ बना देंगे, इसलिए थर्ड एंड फोर्थ कंप्लीट था लास्ट क्लास में। मैंने एक ही क्वेश्चन में दोनों पार्ट्स कराए थे। चलिए अब एक्सरसाइज 3.2 का आप क्वेश्चन नंबर फिफ्थ सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में वो कहता है एक रेक्टेंगुलर पार्क है, गार्डन है, जिसकी लेंथ है और ब्रेथ है। अब लेंथ और ब्रेथ, यदि आप लेंथ को लेते हैं एक्स और ब्रेथ को लेते हैं वाई, तो इक्वेशन अकॉर्डिंग टू इक्वेशन क्या कहता है हमारे इसमें, वो बोलते हैं अकॉर्डिंग टू एक्शन जो लेंथ है वो ब्रेथ से 4 मोर देन है, ठीक है। लेंथ जो है वो ब्रेथ से 4 मोर देन है। तो हमने इक्वेशन फर्स्ट की बनाई, बट एल और बी, बी आगे आ जाएगा, ब्रेथ, विड्थ भी बोलते हैं इसे और ब्रेथ भी बोलते हैं, लंबाई और चौड़ाई इज इक्वल टू 4। अब आपकी इक्वेशन ये पुटिंग होगी, ठीक है ना, क्योंकि एल और बी अलग अलग नहीं रह सकते, जैसे कि एक्स और वाई अलग अलग नहीं होंगे इज इक्वल टू के आगे आ जाते हैं, ऐसे ए बी साइन होकर के चेंज हो जाएगा। तो हम 1 को ये लेंगे, ये वाला नहीं लेंगे। दूसरी क्वेश्चन में वो कहता है पेरीमीटर जो है वो क्या है, हाफ। हाफ पेरीमीटर किसका है, रेक्टेंगुलर ऑफ गार्डन का। गार्डनर कितना बता रहा है वो, 36। हाफ पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगुलर गार्डन की जो आपको दे रखी है वो कितनी दे रखी है, 36 ये। लेकिन पैरामीटर का फॉर्मूला पहले पता होना चाहिए। तो क्या होता है वो, वो हमारा जब होता है एक्स के अकॉर्डिंग तो ए प्लस बी ये होता है ना हाफ का, ठीक है। तो हाफ है तो उसके नीचे 2 लिखना ज़रूरी है, तो फुल का था लेकिन नीचे 2 लिख दिया तो वो क्या बन गया, half perimeter is equal to 36। Second equation इसी से बनेगी आपकी। अब ये 2 यहाँ चला जाएगा क्रॉस होकर के, तो आपका आंसर आ जाएगा इस तरीके से। डबल हो गया ना, इसीलिए जब डबल हो गया तो ये क्वेश्चन आपकी बन गई, बट टू यहाँ नहीं आएगा। जब हाफ पैरामीटर है तो हाफ पैरामीटर को या आप एक तरीके से और भी कर सकते हैं इसको, अगर इतना ना करें, हाँ थोड़ा लेंथी हो जाएगा इसमें, कोई बात नहीं। देखो एक और मेथड है इसमें, इजी है, कैलकुलेशन कम है उसमें, हम टू से टू यहीं कैंसिल कर देंगे, तो ये तो वेरी सिंपल सेकंड इक्वेशन है ना, तो हम कैलकुलेशन से बच गए, हमें कैलकुलेशन इसमें नहीं करनी, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि यदि आपके पैरामीटर का फॉर्मूला होता है टू ए प्लस बी, तो ये पैरामीटर है लेकिन वो हाफ है तो टू लगा दिया, तो टू से टू यहीं कैंसिल हो गया। हम क्यों मल्टीप्लाई करें, क्यों डिवाइड करें, तो ये सेकंड इक्वेशन सॉल्व है। अभी इसी क्वेश्चन से आपको ये बतानी है क्वेश्चन में कि लेंथ आप बताएँ कितनी है और ब्रेथ दोनों का बताना है। तो आप इस क्वेश्चन के अंदर एलिमिनेशन मेथड लगाएंगे। एलिमिनेशन मेथड मैंने आपको पहले भी समझाया था लास्ट क्लास में किस तरीके से होता है। तो पहले इक्वेशन में लिखेंगे, ये फर्स्ट इक्वेशन है, सेकंड इक्वेशन ये आपकी आ गई थर्टी सिक्स। अब हम इन दोनों Linear Equation को कौन से फॉर्मूले से सॉल्व कर रहे हैं, एलिमिनेशन, ये एलिमिनेशन मेथड है, ठीक है। जिसे क्लियर ना हो तो वो फिर एक से बार दोबारा समझ लें एलिमिनेशन मेथड किसे कहते हैं। तो एलिमिनेशन मेथड में जो आपकी इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड है, अब हमें उसमें कभी-कभी क्या होता है, एडिंग करना होता है, कभी-कभी हमें उसमें सब्ट्रैक्शन करना होता है। लेकिन मैं आपको फ़र्क थोड़ा मैं डिफरेंस बता दूँ, एडिंग कब कर सकते हैं और डिफ-, अ, डिफरेंट कब करते हैं। तो हम इसमें एडिंग करेंगे, क्यों करेंगे, उसका क्या रीज़न है। देखिए यदि एलिमिनेट करना है हमें किसी भी एक डिजिट को, या तो हमारे ये चीज़ हो, इसको आप हाँ एल ही ले लेंगे ऐसे, ठीक है ना, एल ले लेना कोई भी नहीं। अब एल, यदि आपको एलिमिनेट करना है तो एलिमिनेट का मतलब होता है या तो ये वाले पार्ट्स कैंसिल होंगे या ये वाले पार्ट्स कैंसिल होंगे, लेकिन कैंसिल कब होते हैं, जब साइन अलग-अलग होते हैं, राइट ना। अब हम इसमें साइन तो अलग-अलग हैं हमारे, हम क्यों उसमें सब्ट्रैक्शन करेंगे, तो हम इसमें क्या करेंगे, एडिंग करेंगे। तो एडिंग करने के लिए हम इसमें कोई साइन चेंज नहीं करेंगे और एडिंग कर देंगे। जैसे कि ये तो कैंसिल हो गए, एलिमिनेट हो गया, अब हमारा रह गया टू एल और इनको हमने प्लस कर दिया तो हमारा आंसर फोर्टी आ गया, ठीक है। मैंने इसमें क्या फॉर्मूला यूज़ किया है वो मैं बता रही हूँ। मैंने एडिंग की है इसमें, एडिंग किस चीज़ की की है, equation first and equation second, adding कर दी ना। अब लेंथ कैंसिल कर दिया, कितनी आ गई? ट्वेंटी। अब हम पुटिंग कर देंगे, किसमें पुटिंग कर देंगे? क्वेश्चन फर्स्ट या सेकंड किसी में भी कर सकते हैं, तो हमने फर्स्ट में किया, हम उधर ही लिख देंगे, हम यहाँ सीधे एडिंग कर देंगे। तो मैंने फर्स्ट में किया, यहाँ इसका एरो डाल के मैं इसका रीज़न लिख रही हूँ, जगह की थोड़ी शॉर्टेज है तो मैं इस तरफ रीज़न लिख रही हूँ, लेकिन आप कोई भी पार्ट्स करेंगे उनका रीज़न उसके साथ लिखेंगे। पुटिंग, अब आपको किसकी करनी है? एल की, क्योंकि एल हमारा क्या आया इसमें? ट्वेंटी आया बॉक्स में, तो हम लिखेंगे putting value L in equation कौन सी है, कौन सी लिए मैंने? फर्स्ट वाली, तो बतानी पड़ती है कि हमने पुटिंग की है वैल्यू की इक्वेशन फर्स्ट में, तो एल अगर ट्वेंटी है तो यहाँ ट्वेंटी लिख देंगे, प्लस ट्वेंटी पीछे जाके माइनस, माइनस सिक्सटीन आ गया, माइनस से माइनस कैंसिल, तो आपका ब्रेथ कितनी आ गई? सिक्सटीन, और आपकी जो लेंथ थी वो कितनी आ गई थी? ट्वेंटी। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं इधर कि लेंथ मेरी है ट्वेंटी और ब्रेथ हमारी है सिक्सटीन, ये आपका आंसर है। अब देखिए क्वेश्चन में वही वेरीफाई करनी है हमें, तो वेरीफाई कैसे करेंगे, हमें कैसे पता चलेगा, तो वैसे ही करना है ट्वेंटी और सिक्सटीन को यहाँ कहीं भी रख लेना, जैसे कि आपने क्वेश्चन फर्स्ट ली, ये ट्वेंटी है, ये सिक्सटीन है, अगर मैंने ट्वेंटी को सिक्सटीन में से माइनस कर दिया तो हमारा आंसर क्या आएगा, फोर आएगा। ठीक, तो वेरिफिकेशन मैंने आपको पहले भी समझाई थी क्वेश्चन में कि किसी भी क्वेश्चन में आप इस तरीके से लिख करके भी कर सकते हैं, जनरल नॉलेज में भी कर सकते हैं, आप इसके इक्वल आएंगे तो आपकी ये डिजिट ठीक है। आपको बतानी है कि जो इसकी लेंथ है वो ट्वेंटी है और ब्रेथ इसकी सिक्सटीन है, और वो कह भी रहा था कि लेंथ जो है वो फोर मोर देन है, देखो इससे फोर मोर देन आ गया ना, और क्या चाहिए हमें वेरिफिकेशन के लिए। तो ये क्वेश्चन पूरा कंप्लीट है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स करने के लिए अब हम क्वेश्चन करेंगे। चलिए अब क्वेश्चन हम करते हैं थ्री पॉइंट टू एक्सरसाइज का question number six, question number seven, दोनों लिख दिए मैंने इस तरीके से, थोड़ी सी हिंट है, छोटा सा क्वेश्चन है तो उसको यहीं कंप्लीट करेंगे। आपको एक इक्वेशन दी जा रही है, लीनियर एक इक्वेशन है, उस इक्वेशन में वो ये कह रहा है कि ऐसी कौन सी इक्वेशन दूसरी बनाएं हम जो वो इंटरसेक्टिंग शो करे, नेक्स्ट ऑप्शन कौन सी बनाए जो पैरेलल शो करे, नेक्स्ट कौन सी इक्वेशन बने जो कॉन्सिडेंट शो करे। तो हम सबसे पहले ये सोचते हैं कि हमारा रेशियो क्या था इंटरसेक्टिंग का, माइंड बैक में लेकर के सोच के बताएंगे। इंटरसेक्टिंग का पॉइंट था कि जो ए और बी पार्ट्स आपस में मैच ना करें, ठीक है, अनइक्वल हो, तो अनइक्वल के लिए हम क्या करेंगे, इस टू की जगह हम यहाँ थ्री एक्स ले लेंगे, इस थ्री के नीचे आप फोर वाई ले लेंगे, minus seven is equal to zero. ये देखो two upon three, three upon four, क्या ये इक्वल है? नहीं है ना। तो रेशियो हमारा ये कहता है जब फर्स्ट पार्ट इक्वल ना हो ए बी का तो हमारा इंटरसेक्टिंग आता है। ये अपने आप से आपको डिसाइड करके लिखना है। पैरेलल में क्या बोलता है? पैरेलल में वो ये बोलता है, इसी को देखना है आपको, जो मैंने ये ऐसे बॉक्स बना करके किया ना, ये क्वेश्चन है आपकी इक्वेशन ये है। तो पैरेलल में होता है ए और बी, ये फर्स्ट वाले पार्ट्स और बी वाले पार्ट्स सेम होने चाहिए। तो सेम के लिए मैं यहाँ फोर एक्स लिख दूँगी, यहाँ सिक्स वाई और यहाँ हम थ्री लिख देंगे। जैसे four upon two upon four है ना, जब इसे कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा वन अपॉन टू, इसे कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा वन अपॉन टू, हो गए सेम। अब जब सेम होंगे और इसका जो सी पार्ट्स है अनसेम है, अनइक्वल है, तभी तो पैरेलल होगा। आगे के सेम और पीछे का सी पार्ट से अनइक्वल होगा तो क्या होगा, पैरेलल होगा। तो ये सोच के लिखना है। कॉन्सिडेंट में क्या होता है, कॉन्सिडेंट में सब सेम होते हैं, तो सेम के लिए हम क्या लिखेंगे, जो डिजिट ऊपर लिखे उसी को नीचे लिख देंगे, या नीचे डिजिट ना लिखकर इन्हीं तीनों का डबल कर देंगे, ऐसे भी कर सकते हैं। Four x plus six y minus, ठीक है, इसको कैंसिल किया वन अपॉइंट टू, इसको कैंसिल किया वन अपॉइंट टू, इसको कैंसिल किया वन अपॉइंट टू, राइट। तो वो आपके किस हिसाब से आ जाएंगे, कॉन्सिडेंट आ जाएंगे। क्लियर है ना सारा? तो ये आपका इंटरसेक्ट, पैरेलल, कॉन्सिडेंट, ये दो चीज़ें आती हैं। क्लियर हो गया आप सबको? ये सिर्फ इतना ही बताना है इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका ये इस तरीके से है figure, equation first and second. इस क्वेश्चन में वो ये कहता है कि इसमें आप ग्राफ बनाएंगे और ग्राफ बना करके आपको ये बताना है कि ग्राफ किस तरीके से बन रहा है, ठीक है। और ग्राफ बनाने के बाद जो एक्स एक्सिस है उस पर आपका जो पार्ट्स बन रहा है ट्रायंगल, उसको शेडेड करना है। क्वेश्चन में कुछ इस तरीके से। तो सबसे पहले पार्ट्स तो जब हम किसी को ग्राफ बनाने लगते हैं क्वेश्चन में ये देखते हैं कि सी पार्ट्स हमेशा इक्वल टू के पीछे होता है, तो हम उसको पीछे लिख देंगे, साइन चेंज, ठीक है। आप इसकी ऐसे बॉक्स बना के, मैंने लास्ट क्लास में समझा रखा है ना कैसे, एक बार एक्स को जीरो ले लेना, एक बार वाई को जीरो ले लेना ना, आप इसकी पुटिंग कर देना, कर लेंगे वो तो ईजी है क्योंकि बार बार ग्राफ बनाना सिखा दिया आपको। ऐसे ही इसमें सिर्फ इक्वेशन को पहले ठीक करेंगे, माइनस ट्वेल्व पीछे जाके क्या हो जाएगा प्लस ट्वेल्व, इसका भी एक बॉक्स बना लेंगे। इसमें भी वही सब कुछ भी पुटिंग करना, एक्स वाई कोई भी वैल्यू ले सकते हो, जीरो भी ले सकते हो, one two three four five कुछ भी ले सकते हो, एवरीथिंग। अब इसका ग्राफ मैं आपको बता दूँ कैसे बनेगा। मान लो इसका ग्राफ इस तरीके से बनेगा, ये देखो सेम ऐसे ही बनेगा। तो उसने कहा जब ग्राफ लाइन का बन जाएगा, ये आपका फर्स्ट लाइन का है, ये आपका सेकंड लाइन है, ठीक है। लाइन को उसने कहा जो एक्स एक्सिस है ये वाली, इसके बेस पे जो ट्रायंगल बन रहा है, क्या वो ट्रायंगल बन रहा है पहले बताओ? बिल्कुल बन रहा है, हम उसको शेडेड कर देंगे।
राइट नाउ हम उसको शेडेड कर देंगे, नेम वगैरह जो मैंने आपको बताया था, एरो डाल देना, ये सब कुछ कर देना, बस इतना ही है इसके अंदर, ठीक है। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में मिलेंगे, लेकिन पहले ये आपको क्लियर है ना सारा, ठीक है। अगर आपको ये क्लियर है और पसंद भी आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.